हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ और kingdom of health YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आपने हमसे सवाल पूछा है कि हमें तीन महीने की pregnancy है और सोनोग्राफी के दौरान बच्चे की ग्रोथ 12 हफ्ते की आनी चाहिए थी, लेकिन केवल 8 हफ्ते की pregnancy आ रही है। क्या मेरी pregnancy ठीक है? क्या मेरा बेबी पूरी तरह स्वस्थ है? अब मुझे आगे क्या करना चाहिए? दोस्तों, आप यह भी जानना चाहते हैं कि सोनोग्राफी के दौरान अगर बच्चे की धड़कन आ रही है लेकिन बच्चे की ग्रोथ कम है तो हमें क्या करना है, और अगर बच्चे की धड़कन नहीं आ रही है तो हम कितने दिन तक इंतज़ार करें। जैसे कि इस केस में हम देख रहे हैं कि इनकी हिस्ट्री के हिसाब से इनको 12 हफ्ते की pregnancy आनी चाहिए थी, लेकिन इनकी pregnancy केवल 8 हफ्ते की दिखाई दे रही है और हमें सोनोग्राफी के दौरान योक सैक, gestational sac और embryo दिखाई दे रहा है और embryo में fetal heart beat, cardiac activity भी दिखाई दे रही है। और क्राउन रम्प लेंथ के अनुसार यह pregnancy 12 हफ्ते के बजाय 8 हफ्ते 4 दिन की आ रही है, लेकिन pregnancy पूर्ण रूप से स्वस्थ है तो यह pregnancy आगे कैरी कर सकते हैं।
ये दूसरे केस में सोनोग्राफी की जा रही है और मैं आपको बताना चाहूँगी यहाँ पर कि हम जब एब्डोमिनल रूट से ultrasound कराते हैं तो उसमें early pregnancy के दौरान इंफॉर्मेशन थोड़ा सा लेट मिलती है, लेकिन अगर हम ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी करते हैं तो हमें gestational sac, embryo और embryo के अंदर कार्डियक पल्सेशन बहुत ही क्लियर दिखाई देते हैं और डायग्नोसिस भी जल्दी बन जाती है।
और यहाँ हम देख पा रहे हैं कि जो embryo दिखाई तो दे रहा है, लेकिन embryo में बेबी की heart beat या कार्डियक पल्सेशन हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। और 11-12 हफ्ते की जो pregnancy इनके मेंस्ट्रुअल पीरियड के हिसाब से होनी चाहिए थी, वह केवल 8 हफ्ते 5 दिन की आ रही है और embryo में हमें कोई भी कार्डियक पल्सेशन दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो ऐसे केस में जो है हमें क्या करना चाहिए? अगर आपके सोनोलॉजिस्ट यह लिखते हैं कि यह pregnancy miscarriage या मिस्ड अबॉर्शन है तो आपको टर्मिनेट करा लेना चाहिए। अगर pregnancy कम समय की है और सोनोलॉजिस्ट आपको लिख कर देते हैं कि आप 7 दिन बाद या 10 दिन बाद या 14 दिन बाद दोबारा आकर ultrasound कराएँ, तब उसी केस में आपको इंतज़ार करना चाहिए। अगर डॉक्टर ने आपकी रिपोर्ट में लिखा है कि यह miscarriage या मिस्ड अबॉर्शन है तो आपको उस pregnancy को टर्मिनेट करा लेना चाहिए। दोस्तों, मेरे miscarriage के कारण पर और डायग्नोसिस ऑफ मिस्ड अबॉर्शन या नॉर्मल pregnancy पर वीडियोस ऑलरेडी बने हुए हैं, आप चैनल पर जाकर उसे देख सकते हैं।
और आप हमसे पर्सनली अगर कोई सवाल पूछना चाहते हैं या पर्सनल गाइडेंस लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट के द्वारा हमसे बुकिंग कराकर संपर्क कर सकते हैं। और अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो आप यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में डालकर हमसे सवाल पूछ सकते हैं और आपके हर सवाल का जवाब हम देते हैं। अगर हमारा ऑलरेडी आपके सवाल पर वीडियो बना हुआ है तो हम आपको अपने वीडियो की प्लेलिस्ट भेज देते हैं। Thank you friends, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए और हमसे सवाल पूछते रहिए। Thank you.